My name is Parth and welcome back to my YouTube channel. बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने देखा था asexual reproduction in unicellular organisms, तो आज देखेंगे asexual reproduction in multicellular organism. तो चलिए भाई शुरू करते हैं बिना किसी टाइम पास के। अपना पहला मेथड है fragmentation. आपको ये भाई साहब दिख रहे हैं, लेक में हाथ डालकर ग्रीन कलर का कुछ कचरे के जैसा प्लांट निकाला है। ये जो प्लांट है इसका नाम है spirogyra. Spirogyra is a type of algae. हमने लास्ट ईयर पढ़ा है थैलोफाइटा प्लांट्स होते हैं, उसमें एल्गे आता है, तो ये वही एल्गे है। और अगर माइक्रोस्कोप में देखेंगे, it has a thread like body, बस धागे के जैसा दिखता है, फिलामेंटस बॉडी होती है, बराबर है। तो बच्चों fragmentation में क्या होने वाला है चलिए देखते हैं। इमेजिन करो ये हमारा spirogyra है जो लेक में है। अगर इस spirogyra को हमने plenty of water and nutrients दिया, उसको पानी भी दिया, खाना भी दिया, न्यूट्रिएंट दिया, ये spirogyra फटाफट फटाफट लंबा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे, whenever there is plenty of water and nutrients, spirogyra filaments grow up very fast. चलो भाई अपना spirogyra बड़ा हो गया। अब क्या होगा, second point, it will break up into many small small fragments. बच्चों आपको पता है ना कि लेक में कुछ एनिमल्स आने वाले हैं, बर्ड्स आने वाले हैं, वेव्स आती हैं, फिशेस होती हैं। So because of all of these factors, ये जो spirogyra का फिलामेंट है, thread like structures, they will break up, टूट जाएंगे इनटू स्मॉल स्मॉल फ्रैगमेंट्स। देखो टुकड़े हो गए, कुछ नहीं था, बड़ा फिलामेंट था जो ब्रेक होके फ्रैगमेंट्स में डिवाइड हो गया। अब क्या होगा मालूम है, each fragment will start to live independently as a new spirogyra fiber. मतलब क्या, हर एक फ्रैगमेंट, हर एक टुकड़ा वापस ग्रो हो जाएगा एंड नया spirogyra बना देगा। बस बच्चों इतना ही होने वाला है। फिर ये जो नया spirogyra बना है वो भी ब्रेक होगा इनटू फ्रैगमेंट्स, फिर वो फ्रैगमेंट्स भी वापस ग्रो होकर नया spirogyra बनाएंगे। So this is how spirogyra will keep multiplying, फटाफट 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 लेक में ग्रो हो जाएगा। सिंपल है प्रोसेस, यही होता है fragmentation. आपको एक और एग्जांपल देता हूं। ये जो एनिमल है, yes it is a animal, इस एनिमल का नाम है Sycon. It is a type of sponge. Sponges के बारे में हम चैप्टर नंबर 6 एनिमल क्लासिफिकेशन में डिटेल में पढ़ेंगे। अभी सिर्फ इतना याद रखना कि ये जो स्पॉन्ज होता है, साइकॉन है, ये ओशन फ्लोर पे रहता है। ओशन फ्लोर पे वहां पे रॉक्स वगैरह होंगे, पत्थर होंगे, उसके ऊपर ये चिपका हुआ रहता है। ये एनिमल हिल नहीं सकता, इट कैनॉट मूव।
ये साइकॉन भी क्या करता है मालूम है? अपने बॉडी को डिवाइड कर देगा, अपने बॉडी में से कुछ कुछ पार्ट्स को ब्रेकअप कर देगा इनटू फ्रैगमेंट्स। फिर ये फ्रैगमेंट्स जहां पर भी सेटल होंगे, जिस पत्थर पे जाके बैठेंगे, they will start to grow and उस छोटे फ्रैगमेंट में से वापस नया साइकॉन बन जाएगा। कहानी समझ में आ रही है? पेरेंट बॉडी था, उसमें से कुछ पार्ट्स डिवाइड हुए, फ्रैगमेंट बने, फिर वो फ्रैगमेंट ग्रो होकर वापस नया एडल्ट साइकॉन बना देंगे। सिंपल। ये है हमारी पहली मेथड, fragmentation. तो दूसरी मेथड होती है Regeneration. आपने सुना होगा ना, लिजर्ड, चिपकली, इसका टेल अगर टूट गया तो वो टेल वापस ग्रो होता है, आपने सुना है? तो पहला पॉइंट हम क्या लिखेंगे, lizard will break up and discard. Discard मतलब फेंक देना। Discard some part of its tail in an emergency. अगर उसका टेल कहीं अटक गया, आपने उसका टेल पकड़ लिया, टेल के ऊपर हाथ रख दिया, कुछ भी प्रेशर आ गया, तो ये लिजर्ड अपना टेल को तोड़कर डिस्कार्ड कर देगी, फेंक देगी। तो क्या ये लिजर्ड बिना टेल के रहने वाली है? नहीं। आफ्टर सम टाइम धीरे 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 उसका टेल पूरी तरह ग्रो हो जाएगा, रीजनरेट हो जाएगा। बट बच्चों एक बात का मुझे जवाब दो, लिजर्ड का टेल टूटा तो टेल ग्रो हो गया, लिजर्ड को टेल नया आ गया, बट जो टूटा हुआ टेल था उसमें से पूरा लिजर्ड वापस आएगा क्या? नहीं आएगा। तो can we call this limited regeneration? बराबर है, लिजर्ड को टेल आया लेकिन टेल में से लिजर्ड नहीं आएगा ना। So this is limited regeneration. But आपको एक सरप्राइजिंग बात बताता हूं भाई, एक एनिमल होता है, ये जो चपटा कीड़ा दिख रहा है, इसको बोलते हैं planaria. और अगर इस planaria को हमने कट कर दिया चाकू लेके इनटू टू थ्री पार्ट्स, हर एक पार्ट उसके बॉडी का हर एक part will grow into a new planaria. मजा आया सुन के? तो ये कैसे होता है बच्चों? इमेजिन करते हैं ये एनिमल कौन है? Planaria है। Under certain situations it can break up its body into two और मेनी पार्ट्स। ये खुद भी जानबूझ के अपने बॉडी को डिवाइड कर सकता है इनटू स्मॉल पार्ट्स, या फिर अगर हमने कट कर दिया चाकू लेके, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा? ईच पार्ट उसके बॉडी का each part will regenerate into remaining part of its body. मतलब उसका जो हेड का पार्ट है उसमें से भी पूरा planaria बनेगा, उसका टेल के पार्ट में से भी पूरा planaria बनेगा, और जो बॉडी का पार्ट बचा है उसमें से भी पूरा planaria बन जाएगा।
बच्चों, तो क्या ये एनिमल कभी नहीं मरेगा? Is it immortal? नहीं, मर सकता है ना। आपने तीन चार planaria लिया, मिक्सर में डाल दिया, ग्राइंड कर दिया, तो planaria मर जाएंगे, but otherwise it is immortal. अगर नेचुरली नहीं मरता है वो, तो वो बस अपने बॉडी के पार्ट्स बनाते रहेगा, फ्रैगमेंट्स बनाते रहेगा एंड नया नया planaria आते जाएगा। Are you understanding? बहुत ही इंटरेस्टिंग एनिमल है ना। अच्छा, इसको हम बोलेंगे फुल Regeneration. लिजर्ड में दिखता है लिमिटेड Regeneration, planaria में दिखेगा आपको फुल Regeneration. सिंपल। तो चलिए थर्ड मेथड होती है Budding. ये जो अजीब गरीब सा प्राणी दिख रहा है इसका नाम है hydra. Hydra के टकले पे आपको ऐसा थोड़ा बाल बाल निकला हुआ दिख रहा है, सॉरी, ये जो बाल बाल है इसको हम बोलते हैं टेंटेकल्स। क्या बोलते हैं? Tentacles. And these tentacles are poisonous. इसके बारे में भी डिटेल में हम पढ़ेंगे in animal classification chapter number 6। अभी सिर्फ इतना बताता हूं, इस hydra का जो आउटर लेयर है, जो उसका स्किन है, can I call it body wall? Simple, उसके स्किन को हम क्या बोलेंगे? Body wall. Hydra के बॉडी वॉल में होते हैं रीजनरेटिव सेल्स। कौन से सेल्स? Regenerative cells. इन सेल्स का काम क्या है? They can divide very very fast. So पहला पॉइंट लिखेंगे बाय the repeated divisions. कौन से टाइप का डिवीजन करेगा? माइटोसिस, पढ़ा है ना। So by the repeated divisions of the regenerative cells in the body wall. ध्यान से सुनना, इस hydra के बॉडी के ऊपर आपको दिख रहा है छोटा छोटा आउटग्रोथ आया हुआ है, बराबर है। Outgrowth will be formed at specific part of its body. And एक बात हमेशा याद रखना, biology में अगर कहीं पे भी आउटग्रोथ आ रहा है, एनिमल पे भी आउटग्रोथ आ सकता है, प्लांट पे भी आउटग्रोथ आ सकता है, उस आउटग्रोथ को हमेशा बोलेंगे बड। क्या बोलना है? बड। तो hydra के बॉडी पे बनेगा छोटा सा bud by the division of regenerative cells. अब क्या होगा ना, सुनो, this bud will grow up progressively, धीरे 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 वो बड ग्रो होगा and it will form a small baby miniature hydra. दिख रहा है आपको, बेबी hydra बन गया है, ठीक है यहां तक। अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं आपको, ध्यान से सुनना। इमेजिन करो ये पेरेंट hydra है और उसको कमर पे चिपका हुआ है बेबी hydra. अगर आप गौर से देखेंगे तो पेरेंट का जो डाइजेस्टिव कैविटी है, what is digestive cavity? जहां पे डाइजेशन होता है, अपने पास कैसा स्टमक है, इंटेस्टाइन है, वैसा ही इसके पास भी एक बीच में कैविटी होती है, जगह होती है जहां पे डाइजेशन होगा। तो पेरेंट का डाइजेस्टिव कैविटी एंड बेबी का डाइजेस्टिव कैविटी अंदर से जॉइंट है। Do you agree? ठीक है। दूसरी बात, पेरेंट का डर्मल लेयर्स, डर्मल लेयर मतलब क्या? स्किन। पेरेंट का स्किन एंड बेबी का स्किन, डर्मल लेयर, ये भी जॉइंट है। तो can we say the digestive cavity and the dermal layers of the budding hydra are in continuity with those of the parent hydra. Simple. तो मुझे एक बात बताना, पेरेंट जो खाएगा, न्यूट्रिएंट्स लेगा, उसमें से ही न्यूट्रिशन बेबी hydra को भी जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे? Thus the parent hydra will supply nutrition to the budding hydra. फिर वो Budding Hydra बड़ा होगा, ग्रो होगा। अब आपको एक बात तो मालूम है ना, बच्चे जब बहुत बड़े हो जाते हैं तो माँ-बाप को छोड़कर चले जाते हैं। So this budding hydra will separate from the parent hydra. देखो अलग हो गया एंड अपना खुद का संसार बसाएगा। It will start to lead an independent life. Simple सी बात है बच्चों, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं था। बड आया, ग्रो हुआ, मिनिएचर hydra बना। पेरेंट का और बेबी hydra का क्या कंटिन्यूअस है? Digestive cavity and dermal layers. And after sufficient growth ये बेबी सेपरेट हो जाएगा और अपना इंडिपेंडेंट लाइफ बसाएगा। सिंपल। चलिए आगे जाते हैं। तो भाई बच्चों अपना नेक्स्ट मेथड है Asexual Reproduction का Vegetative propagation. ये Vegetative propagation दिखता है प्लांट्स में, सिर्फ प्लांट्स का बात करेंगे अभी। अच्छा सुनो, ये आपको ट्री दिख रहा है, झाड़ दिख रहा है, ट्री के नीचे क्या है? रूट्स है। बीच में क्या है? स्टेम है। ऊपर क्या है? लीव्स है। एक और बात बताता हूं आपको, ध्यान से सुनना। इमेजिन करो ये स्टेम है और यहां से लीफ आ रहा है, तो जहां पे लीफ और स्टेम इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो पॉइंट, वहां पे भी आपको छोटा सा ग्रोथ दिख रहा है इमेज में। उस छोटे से आउट ग्रोथ को क्या बोलते हैं? हमने पढ़ा है, बड बोलते हैं। ठीक है, आउट ग्रोथ मतलब बड। तो यहां पे root, stem, leaf and bud, ये जो चार ऑर्गन्स हैं प्लांट के, इनको हम बोलते हैं वेजिटेटिव ऑर्गन्स। क्या बोलेंगे? Vegetative organs. एंड अभी स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करूंगा, डायरेक्ट बात करूंगा। वेजिटेटिव ऑर्गन्स में से नया प्लांट ग्रो हो सकता है बच्चों, रूट में से, स्टेम में से, लीफ में से और बड में से मैं नया प्लांट ग्रो कर सकता हूं। इसको हम बोलते हैं Vegetative propagation. तो इसका डेफिनेशन बहुत सिंपल है। The reproduction in plant with the help of what? Vegetative parts like root, stem, leaf and bud. इसको हम क्या बोलेंगे? Vegetative propagation. डायरेक्ट बात, वेजिटेटिव ऑर्गन में से बनेगा नया प्लांट। नहीं समझा? एग्जाम्पल के साथ बात करते हैं, चलिए। तो पहला एग्जाम्पल है हमारा पोटैटोज, बटाटा। पोटैटो पे आपने देखा है छोटा-छोटा होल्स होता है, खड्डे खड्डे होते हैं छोटे। उन खड्डों को, होल्स को हम बोलते हैं आईज ऑफ पोटैटो। सुनो अभी ध्यान से, Eyes of potato are used for vegetative propagation. वो जो होल्स होते हैं ना, उसमें से आपको मालूम है ग्रोथ होती है। अगर मॉइस्चर बहुत ज्यादा है, रेनी सीजन है, मानसून चल रहा है, तो वो पोटैटो के ऊपर से ग्रोथ होती है। उस ग्रोथ को क्या बोलेंगे भाई? बड्स बोलेंगे। और अगर ऐसे पोटैटो को लेके मैंने सॉइल में डाल दिया, will it grow into a new plant? बराबर है ना? तो इसको ही मैं vegetative propagation बोल सकता हूं। सो सिंपल भाषा में क्या हुआ, आईज ऑफ पोटैटो में आएगा बड एंड बड में से आएगा नया प्लांट। सिंपल है, ठीक है। चलो थोड़ा आगे जाते हैं, फिर एक प्लांट का बात करते हैं, बहुत ही स्पेशल अमेजिंग प्लांट है ब्रायोफाइलम। क्या नाम है? ब्रायोफाइलम। इसमें क्या होता है ना, reproduction is performed with the help of buds present on the leaf margin. Imagine this is the leaf. Leaf margin मतलब क्या? आउटलाइन। अभी लीफ मार्जिन के ऊपर आपको दिख रहा है छोटा छोटा ग्रोथ हुआ है, उस ग्रोथ को क्या बोलेंगे? बड्स। एंड हर एक बड में से नया प्लांट ग्रो हो सकता है। कैसे होगा देखो, इमेजिन करो ये लीफ है जो हमने पॉट में रखा, उसको पानी पानी मारा थोड़ा, and after giving enough water उसको हम लोग टू थ्री वीक्स के लिए रख देंगे। आफ्टर टू थ्री वीक्स अगर हमने निकाल के देखा, कैन यू सी छोटा छोटा ग्रोथ हुआ है बड्स में से। सिंपल। और यही बड्स आगे जाके पूरा नया प्लांट ग्रो कर देंगे। दिस इज ब्रायोफाइलम, बहुत ही स्पेशल है, ऑब्जेक्टिव्स में आता है हंड्रेड परसेंट। ठीक है, चलिए शुगर केन का बात करते हैं। बच्चों आपको एक बात मालूम है ना कि sugar cane is a type of grass. आपको नहीं मालूम है तो बता देता हूं, ये ग्रास है। बाम्बू देखा? बाम्बू, बाम्बू भी क्या है? It is a type of grass. Sugar cane भी क्या है? A type of grass. तो शुगर केन में क्या होता है? Vegetative propagation will occur with the help of buds present on nodes. कैसे अजीब अजीब वर्ड्स हैं, सुनो। ये शुगर केन में आपको मिडल में एक लाइन दिख रहा है, ये जो लाइन है ना, इसको हम बोलते हैं node. One more time, line को क्या बोला? नोड। एंड नोड के ऊपर ग्रोथ दिख रहा है, आउट ग्रोथ, उसको क्या बोलेंगे? बड। तो हमेशा याद रखना, नोड पे आया बड, नोड पे आया बड, एंड बड में से क्या होगा? नया प्लांट ग्रो होगा, लीव्स आने लगेंगे। सिंपल। सिमिलरली ग्रास का बात करते हैं। ये अपना लॉन ग्रास, नॉर्मल ग्राउंड पे उगने वाला ग्रास है, जिसको आप उखाड़ के ऐसा सर पे डाल देते हो। बच्चों ये ग्रास का स्टेम कहाँ पे है? मुझे ग्राउंड के ऊपर जो दिखता है वो तो लीव्स है ना, ग्रीन ग्रीन, इसका स्टेम कहाँ पर है बताओ?
ग्रास का स्टेम अंडरग्राउंड होता है एंड इट इज हॉरिजॉन्टल। आपको दिख रहा है ऐसा हॉरिजॉन्टल स्टेम जा रहा है यहाँ पे इमेज में, एंड उस स्टेम के ऊपर जहां से लीफ ग्रो होता है उस पार्ट को मैं क्या बोलूंगा? बड। तो ग्रासेस में भी नया नया लीव्स आने वाला है फ्रॉम बड्स। एंड बड्स कहाँ होते हैं? नोड पे होते हैं। सिंपल याद रखना, नोड इज अ पोजिशन जहां पे बड ग्रो होता है। सिंपल है, ठीक है। फिर आता है carrot. Carrot is a type of root. वैसे ही radish, radish is a type of root. अगर कैरेट एंड रेडिश को लेके मैंने सॉइल में डाल दिया तो उनमें से भी नया प्लांट ग्रो हो जाएगा। तो they perform vegetative propagation with the help of root. बच्चों कुछ नहीं है, कैरेट भी रूट है, रेडिश भी रूट है, एंड उनमें से नया प्लांट ग्रो हो सकता है। तो यही है vegetative propagation. वेजिटेटिव ऑर्गन में से नया प्लांट ग्रो होगा, दैट्स इट, ठीक है। तो भाई आ जाते हैं अपने last method of asexual reproduction पे, Spore formation. अपने ब्रेड पे सड़ा हुआ ब्रेड देखा है, एकदम फंगस उगा हुआ, इतना सड़ा हुआ नहीं, बट घर पे आपने देखा है ना, ब्रेड पे, रोटी पे, जैम पे, राइस पे, कोई भी फूड आइटम हो, वुड हो, लकड़ा हो, उस पे भी फंगस ग्रो हो सकता है। और ब्रेड पे ग्रो होने वाला जो फंगस है उसको हम बोलते हैं mucor. ये इसका साइंटिफिक नेम है, ओके। ब्रेड मोल्ड, मोल्ड मतलब फंगस, उसका साइंटिफिक नेम क्या है? Mucor. एंड वो माइक्रोस्कोप में कुछ इस प्रकार का दिखता है। अब बच्चों पहला पॉइंट बहुत ध्यान से सुनना। This mucor has a filamentous body. Filamentous मतलब क्या? Thread like. आपको इमेज में दिख रहा है ऐसा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स है। ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स है ना, इनको हम बोलेंगे स्पोरेंजियोफोर। क्या बोलना है? स्पोरेंजियोफोर। डोंट वरी, ये एग्जाम में नहीं आएगा, सिर्फ थोड़ा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। स्पोरेंजियोफोर के ऊपर आपको बलून लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, इस बलून लाइक स्ट्रक्चर को बोलते हैं स्पोरेंजियम। सिंगुलर एक ही है तो स्पोरेंजियम, प्लूरल अगर बहुत सारा है तो स्पोरेंजिया। एक है तो स्पोरेंजियम, बहुत सारा है तो स्पोरेंजिया। और ये स्पोरेंजियम क्या प्रोड्यूस करता है? स्पोर्स। आपको दिख रहा है उसके ऊपर टाइनी टाइनी छोटा छोटा पार्टिकल्स है, वो पार्टिकल्स क्या है? स्पोर्स है। कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। Mucor, mucor मतलब क्या? Fungus. It has a filamentous body, thread like structures, ठीक है। स्पोरेंजियोफोर, उसके ऊपर आएगा balloon like structure, sporangium, and sporangium क्या प्रोड्यूस करेगा? स्पोर्स। यहां तक ठीक है। अभी मेरा बात ध्यान से सुनो।
When the spores are formed, जब ये जो स्पोरेंजियम है ये मैच्योर हो जाते हैं, वो क्या प्रोड्यूस करते हैं? स्पोर्स। देखो स्पोर्स बन गए। अच्छा, अब क्या होगा, इमेजिन करो अपने पास एक और ब्रेड है, द स्पोरेंजिया विल बर्स्ट, वो जो स्पोरेंजियम था, बलून था, वो फूटेगा and the spores will be released. देखो स्पोर्स उड़ के दूसरे ब्रेड पे आ गए। अब क्या होगा मालूम है, ये स्पोर्स मॉइस्चर एब्जॉर्ब करेगा, ब्रेड में भी थोड़ा पानी होगा ना, they will absorb the moisture, they will absorb the nutrients and these spores they will germinate. Germinate मतलब क्या? ग्रो। तो धीरे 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 जब वो ग्रो होंगे तो नया फंगस ग्रो हो जाएगा। नहीं समझे? जर्मिनेट मतलब क्या? Grow. They will germinate in a moist and a warm place. उनको थोड़ा गर्मी चाहिए, अराउंड 35 डिग्री सेल्सियस, उतना उनको टेम्परेचर चाहिए। एंड धीरे धीरे करके a new fungal colony will be formed. Simple सी बात है बच्चों, स्पोरेंजियम में क्या बनता है? स्पोर्स। जब वो स्पोर मैच्योर हो गए हैं, sporangia will burst, spores release हुए, जहां पे भी वो लोग सेटल होंगे, they will absorb the moisture from the food material and they will germinate, they will grow and a new fungal colony will be formed. इतनी सी है बात बच्चों। ये जो स्ट्रक्चर्स आपको दिख रहे हैं ये स्पोर हैं, उसमें से आपको ग्रोथ होते हुए दिख रही है। This is germination of spores. Simple है। चलो थोड़ा आगे जाते हैं बच्चों, आ जाते हैं एकदम एंड में। ये मैंने इमेज ऐसे ही डाल दिया, आपको हाथ में जो कीड़ा दिख रहा है ये कौन है? Planaria. इतना छोटा होता है, इतना टाइनी होता है, वन, वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का ही लेंथ होता है उसका, बस। तो यहां होता है हमारा asexual reproduction in multicellular organisms समाप्त। अगर आपको मजा आया है, समझ में आया तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ठोक दो यार। सब्सक्राइब तो बनता है। 500 कंप्लीट करते हैं, धीरे धीरे 1000 सब्सक्राइबर भी हिट करना है। And as usual thank you very much.